हेलो प्यारे बच्चों, मैं सुधा स्वागत करती हूँ आप सबका आपके अपने चैनल Tayari Online में। बच्चों, आज की इस वीडियो में हम कक्षा 10 के हिंदी पाठ्य पुस्तक क्षितिज भाग दो का सोलहवां अध्याय नौबत खाने में इबादत के लेखक यतींद्र मिश्र का जीवन परिचय जानेंगे। लेखक यतींद्र मिश्र का जन्म सन 1977 में उत्तर प्रदेश के अयोध्या में हुआ और उन्होंने लखनऊ विश्वविद्यालय से हिंदी में एमए की डिग्री ली और आजकल वे स्वतंत्र लेखन के साथ अर्धवार्षिक सहित पत्रिका का संपादन कर रहे हैं। सन 1999 में साहित्य और कलाओं के संवर्धन और अनुशीलन के लिए एक सांस्कृतिक न्यास का संचालन किया, जिसका नाम है बिमला देवी फाउंडेशन। यतींद्र मिश्र की तीन काव्य संग्रह जो है वह प्रकाशित हुआ है। पहला है यदा कदा, दूसरा अयोध्या तथा अन्य कविताएं, तीसरा ड्योढ़ी पर आलाप। बच्चों, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि एग्जाम में आपको लेखक से रिलेटेड भी कई क्वेश्चंस जो हैं वह पूछा जा सकता है। इसके अलावा शास्त्रीय गायिका गिरिजा देवी के जीवन और संगीत साधना पर उन्होंने एक पुस्तक लिखा जिसका नाम गिरिजा रखा। रीतिकाल के अंतिम प्रतिनिधि कवि द्विजदेव की ग्रंथावली का सह संपादन भी उन्होंने किया। कुंवर नारायण पर केंद्रित दो पुस्तकों के अलावा एस्पिक मैके के लिए विरासत 2001 के कार्यक्रम के लिए रूपंकर कलाओं पर केंद्रित थाती का संपादन भी उन्होंने किया और इसके लिए बच्चों उन्हें कई पुरस्कारों से सम्मानित किया गया, जिसमें भारत भूषण अग्रवाल कविता सम्मान, हेमंत स्मृति कविता पुरस्कार और ऋतुराज सम्मान उन्हें दिया गया। कविता, संगीत व अन्य ललित कलाओं के साथ साथ समाज और संस्कृति के विविध क्षेत्रों में भी उनकी गहरी रुचि रही है। नौबत खाने में इबादत के बारे में थोड़ा बहुत जान लेते हैं। तो सबसे पहले आपको यह बता दें कि नौबत खाना क्या होता है। फाटक के ऊपर बना हुआ वह स्थान जहां पर नौबत बजाई जाती है, यानी नगाड़ा बजाया जाता है, और इबादत यानी ईश्वर को याद करना। यहाँ पर नौबत खाने में इबादत जो है वह प्रसिद्ध सहनाई वादक बिस्मिल्लाह खां पर रोचक शैली में लिखा गया एक व्यक्ति चित्र है। व्यक्ति चित्र कहने का अर्थ है बच्चों किसी खास व्यक्ति के बारे में बताना। तो यहाँ लेखक यतींद्र मिश्र जो हैं वह नौबत खाने में इबादत, इसमें वह बिस्मिल्लाह खां के बारे में बताते हैं। उन्होंने इसमें बिस्मिल्लाह खां की रुचि, अंतर्मन की बुनावट, संगीत की साधना और लगन, इन सभी को संवेदनशील भाषा में व्यक्त किया है और उन्होंने यह भी स्पष्ट किया है कि संगीत क्या है, एक आराधना है, एक पूजा है। इबादत यानी आराधना या पूजा कह सकते हैं, जिसे विधि विधान से किया जाता है। और लेखक कहते हैं कि यह जो साधना है इसका एक शास्त्र है और इस शास्त्र से परिचित होना सभी के लिए आवश्यक है। इसमें गुरु शिष्य परंपरा जरूरी है, पूर्ण रूप से तन्मयता जरूरी है, यानी पूरी लगन से उसमें लगना होता है। आप में धैर्य होना चाहिए, ये नहीं कि हमने बांसुरी पकड़ी और हमें बजाने आ गया, ऐसा नहीं होता है बच्चों। किसी चीज़ को सीखने के लिए हमें तन्मयता होनी चाहिए, धैर्य होना चाहिए, लगन होना चाहिए, तभी हम किसी भी चीज़ को सीख सकते हैं। तो लेखक ने इन सभी चीज़ों पर चर्चा किया है। तो बच्चों आज का ये वीडियो यहीं समाप्त करते हैं। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके बताना बिल्कुल ना भूलें। मिलते हैं आपसे अध्याय में, तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद।